एहबार चौधमा बाब फिर खुदावन ने मुसा से कहा के कोड़ी के लिए जिस दिन वो पाक करार दिया जाए, ये शरा है कि उसे काहिन के पास ले जाएं, और काहिन लशकरगा के बाहर जाए, और काहिन खुद कोड़ी को मुलाहिजा करे, और अगर देखे के उसका कोड़ अच्छा हो गया है, तो काहिन हुकम दे, के वो जो पाक करार दिया जाने को है, उसके लिए दो जिन्दा पाक परिंदे, और दियोदार की लकड़ी, और सुर्ख कपड़ा, और जुफा लें, और काहिन हुकम दे, के उन में से एक परिंदा किसी मिट्टी के बर्तन में बहते हुए पानी के उपर जिभा किया जाए, फिर वो जिन्दा परिंदा को और दियोदार की लकड़ी, और सुर्ख कपड़े, और जुफा को ले, और उनको और उस जिन्दा परिंदा को उस परि रहते पानी पर जिभा हो चुका है, और उस शक्स पर जो कोड से पाक करार दिया जाने को है, साथ बार छिड़क कर उसे पाक करार दे, और जिन्दा परिंदा को खुले मैदान में छोड़ दे, और वो जो पाक करार दिया जाएगा, अपने कपडे धोए, और सारे बाल मुंडाए, और पानी में घुसल करे, तब वो पाक ठहरेगा, इसके बाद वो लशकरगा में आए, पर साथ दिन तक अपने खैमा के बाहर ही रहे, और साथ में रोज अपने सिर के सब बाल, और अपनी दाड़ी, और अपने अबरू गर्ज, अपने सारे बाल मुंडाए, और अपने कपडे धोए, और पानी में नहाए, तब वो पाक ठहरेगा, और वो आठ में दिन दो बेयब नर बर्रे, और एक बेयब यक साला मादा बर्रा, और नजर की कुर्बानी के लिए एफा के तीन दिहाई हिस्सा के बराबर, तेल मिला हुआ मैदा, और लौज भर तेल ले, तब वो कहिन जो उसे पाक करार देगा, उस शक्स को जो पाक करार दिया जाएगा, और इन चीजों को, जो खुदावन के हज़ूर, खैमाए इज्टमा के दर्वाजा पर हाजर करे, और कहिन नर बर्रों में से एक को लेकर जुर्म की कुर्बानी के लिए उसे और उस लौज भर तेल को नजदीक लाए, और उनको हिलाने की कुर्बानी के तोर पर खुदावन के हज़ूर हिलाए, और उस बर्रा को मक्दस में उस जगह जिभा करे, जहां खता की कुर्बानी और सोख्तनी कुर्बानी के जानवर जिभा किये जाते हैं क्यूंके जुर्म की कुर्बानी खता की कुर्बानी की तरहा काहन का हिस्सा ठहरेगी वो नहायत मुकदस है और कहन जुर्म की कुर्बानी का कुछ खून ले और जो शक्स पाक करार दिया जाएगा उसके दहने कान की लौ पर और दहने हाथ के अंगूठे पर और दहने पाओं के अंगूठे पर उसे लगाए और कहन उस लौज भर तेल में से कुछ लेकर अपने बाएं हाथ की हथेली में डाले और कहन अपनी दहनी उंगली को अपने बाएं हाथ के तेल में डबोए 24. और खुदावन के हजूर कुछ तेल सात बार अपनी उंगली से छड़ के 25. और कहन अपने हाथ के बाकी तेल में से कुछ ले और जो कुछ पाक करार दिया जाएगा उसके दाहने कान की लौ पर और उसके दाहने हाथ के अंगूठे और दाहने पाउं के अंगूठे पर जुर्म की कुर्बानी के खुन के उपर लगाए और जो तेल काहन के हाथ में बाकी बचे उसे वो उस शक्स के सिर में डाल दे जो पाक करार दिया जाएगा यूं काहिन उसके लिए खुदावन के हजूर कफारा दे और काहिन खता की कुर्बानी भी गुजराने और उसके लिए जो अपनी नापाकी से पाक करार दिया जाएगा कफारा दे इसके बाद वो सोखतनी कुर्बानी के जानवर को जिभा करे फिर काहिन सोखतनी कुर्बानी और नजर की कुर्बानी को मजबा पर चड़ाए यूं काहिन उसके लिए कफारा दे तो वो पाक ठहरेगा और अगर वो गरीब हो और इतना उसे मकदूर ना हो तो वो हिलाने के वास्ते जुर्म की कुर्बानी के लिए एक नर बर्रा ले ताके उसके लिए कफारा दिया जाए और नजर की कुर्बानी के लिए एफा के दस्वे हिस्सा के बराबर तेल मिला हुआ मैदा और लौज बर तेल और अपने मकदूर के मताबिक दो कुम्रिया या कबूतर के दो बच्चे भी ले जिन में से एक तो खता की कुर्बानी के लिए और दूसरा सोखनी कुर्बानी के लिए हो उन्हें वो आठवे दिन अपने पाक करार दिये जाने के लिए काहिन के पास खैमाए इज्टमा के दर्वाजा पर खुदावन के हजूर लाए और काहिन जुर्म की कुर्बानी के बर्रा को और उस लौज भर तेल को लेकर उनको खुदावन के हजूर हिलाने की कुर्बानी के तौर पर हिलाए फिर काहिन जुर्म की कुर्बानी के बर्रा को जिबा करे और वो जुर्म की कुर्बानी का कुछ खुण लेकर जो शक्स पाक करार दिया जाएगा उसके दहने कान की लौपर और दहने हाथ के अंगूठे और दहने पाउं के अंगूठा पर उसे लगाए फिर काहिन उस तेल में से कुछ आपने बाएं हाथ की हथेली में डाले, और वो आपने बाएं हाथ के तेल में से कुछ आपनी दाहनी उंगली से, खुदावन के हजूर सात बार छिड़के, फिर काहिन कुछ अपने हाथ के तेल में से ले और जो शक्स पाक करार दिया जाएगा, उसके दाहने कान की लौपर और उसके दाहने हाथ के अंगूठे और दाहने पाओं के अंगूठे पर जुर्म की कुर्बानी के खून की जगहा उसे लगाए, और जो तेल काहिन के हाथ में बाकी बचे, वो उसे उस शक्स के सिर में डाल दे, जो पाक करार दिया जाएगा, ताके उसके लिए खुदावन के हजूर कफारा दिया जाए, फिर वो कुम्रियों या कबूतर के बच्चों में से, जिन्हें वो ला सका हो, एक को चड़ाए, यनि जो कुछ उसे मुयस्र हुआ हो, उस में से एक को खता की कुर्बानी के तौर पर और दूसरे को सोखतनी कुर्बानी के तौर पर नजर की कुर्बानी के साथ गुजराने यू काहन उस शक्स के लिए जो पाक करार दिया जाएगा, खुदावन के हजूर कफारा दे, उस कोडी के लिए जो आपने पाक करार दिये जाने के सामान को लाने का मकदूर ना रखता हो, शरा ये है फिर खुदावन ने मुसा और हरुन से कहा, कि जब तुम मुलक के कैनान में जिसे मैं तुम्हारी मलकियत किये देता हूँ, दाखिल हो, और मैं तुम्हारे मेरासी मुलक के किसी घर में कोड की बला को भेजूँ, तो उस घर का मालक जाकर काहन को खबर दे, कि मुझे ऐसा मालूम होता है कि उस घर में कुछ बला सी है, तब काहन हुक्म करे कि इससे पेश्टर के उस बला को देखने के लिए काहन वहां जाए, लोग उस घर को खाली करें, ताके जो कुछ घर में हो, वो नापाक न ठहराया इसके बाद काहिन घर देखने को अंदर जाए और उस बला को मुलाहिज़ा करे और अगर देखे के वो बला उस घर की दिवारों में सबजी या सुर्खी मायल गहरी लकीरों की सूरत में है और दिवार में सथा के अंदर नजराती है, तो काहिन घर से बाहर निकल कर घर के दर्वाजा पर जाए और घर को साथ दिन के लिए बंद कर दे और वो साथ में दिन फिर आकर उसे देखे अगर वो बला घर की दिवारों में फैली हुई नजर आए तो काहिन हुक्म दे के उन पत्थरों को जिन में वो बला है निकाल कर उन्हें शहर के बाहर किसी नापाक जगहा में फैंक दे फिर वो उस घर को अंदर ही अंदर चारों तरफ से खुर्चवाए और उस खुर्ची हुई मिटी को शहर के बाहर किसी नापाक जगहा में डालें और वो उन पत्थरों की जगहा और पत्थर लाकर लगाएं और काहिन ताजा गारे से उस घर की इस्तरकारी कराए और अगर पत्थरों के निकाले जाने और उस घर के खुर्चे और इस्तरकारी कराए जाने के बाद भी वो बला फिर आ जाए और उस घर में फूट निकले तो काहिन अंदर जाकर मुलाहिजा करे और अगर देखे के वो बला घर में फैल गई है तो उस घर में खा जाने वाला कोड है वो नापाक है तब वो उस घर को उसके पत्थरों और लकडियों और उसकी सारी मिटी को गिरा दे और वो उनको शहर के बाहर निकाल कर किसी नापाक जगहा में ले जाए। मा सवाए इसके अगर कोई उस घर के बंद कर दिये जाने के दिनों में उसके अंदर दाखल हो तो वो शाम तक नापाक ठहरेगा। और जो कोई उस घर में सोए वो अपने कपड़े धो डाले और जो कोई उस घर में कुछ खाए वो भी अपने कपड़े धोए। और अगर काहन अंदर जाकर मुलाहिज़ा करे और देखे के घर की इस तरकारी के बाद वो बला उस घर में नहीं पहली तो वो उस घर को पाक करार दे क्यूंके वो बला दूर हो गई। और वो उस घर को पाक करार देने के लिए दो परिंदे और देओदार की लकड़ी और सुर्ख कपड़ा और जूफा ले और वो उन परिंदों में से एक को मिट्टी के किसी बरतन में बहते हुए पानी पर जिभा करे। फिर वो देओदार की लकड़ी और जूफा और सुर्ख कपड़े और उस जिन्दा परिंदा को ले कर उनको उस दिभा किये हुए परिंदा के कोण में और उस बहते हुए पानी में गोता दे और साथ बार उस घर पर छिडके जूफा और सुर्ख कपड़े से उस घर को पाक करे और उस जिन्दा परिंदा को शहर के बाहर खुले मैदान में छोड़ दे, यूँ वो घर के लिए कफारा दे तो वो पाक ठहरेगा. कोड़ की हर किसम की बलाके और साफा के लिए और कपड़े और घर के कोड़ के लिए और वर्म और पिपड़ी और चमकते हुए दाग के लिए शरा ये है, ताके बताया जाए के कब वो नापाक और कब पाक करार दिये जाएं, कोड़ के लिए शरा ये ही है.